नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में वार्षिक परीक्षा 2022-23 झारखंड शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद क्लास ट्वेल्व के Home science अर्थात गृहविज्ञान के टॉप 35 क्वेश्चन के मॉडल क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करेंगे। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मॉडल क्वेश्चन पेपर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इस वीडियो में सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड और अति महत्वपूर्ण है, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। इसमें टोटल आपको 35 क्वेश्चन देखने को मिलेगा और टोटल मार्क 35, समय मिलेगा 1 घंटा 30 मिनट और क्लास 12 का Home science का मॉडल क्वेश्चन पेपर है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, किस महीने में बच्चा बिना सहारे खड़ा हो सकता है? राइट आंसर 9 से 12 महीने में। 9 से 12 महीने में बच्चा बिना सहारे खड़ा हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, WHO का पूरा रूप है, इसका राइट आंसर होगा World Health Organization. World Health Organization और इसका गठन हुआ था 1948 में और इसका हेडक्वार्टर जेनेवा में है, याद रखिएगा। WHO का हेडक्वार्टर जेनेवा में है और इसका गठन हुआ था 1948 में। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, पिछड़े बालकों की विशेषता है। क्वेश्चन नंबर 3, पिछड़े बालकों की विशेषता है, राइट आंसर होगा समाज विरोधी कार्यों की प्रवृत्ति। समाज विरोधी कार्यों की प्रवृत्ति राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 4, मोबाइल शिशु सदन घूमती है, राइट आंसर होगा कर्मियों के साथ। मोबाइल शिशु सदन घूमती है कर्मियों के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, एडोलसेंस शब्द है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एडोलसेंस शब्द है लैटिन भाषा का, एडोलसेंस शब्द है लैटिन भाषा का और याद रखिएगा इसका अर्थ होता है the phase of life between childhood and adulthood from ages 10 to 19। अर्थात लाइफ का एक फेज होता है एडल्सन, जो कि चाइल्डहुड और एडल्टहुड के बीच का, अर्थात 10 से 19 के जो बीच का गैप होता है उसी को एडल्सन्स कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Question number 6, question number 6, व्यक्ति के वंशागत शारीरिक मानसिक गुणों के वाहक होते हैं, राइट आंसर होगा जीन्स। व्यक्ति के वंशागत शारीरिक मानसिक गुणों के वाहक होता है जीन्स। और क्रोमोजोम के बारे में जान लीजिए, मनुष्य में टोटल 46 क्रोमोजोम पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, question number 7, very very important question है। एड्स नामक रोग के मुख्य वाहक है। सबसे पहले आप जान लीजिए एड्स का फुल फॉर्म, क्वेश्चन पूछा जाता है। एड्स का फुल फॉर्म है अक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम और एचआईवी से होता है, अर्थात वायरस से होता है, एचआईवी वायरस से होता है। और याद रखिएगा इसका राइट आंसर होगा इनमें से सभी, अर्थात नशे के आदि व्यक्ति, पेशेवर रक्तदाता, तो राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, question number 8, very very important question है। क्वेश्चन नंबर 8, रोजोधर्म या मासिक धर्म स्त्रियों में सामान्यतः कब समाप्त हो जाता है? इसका राइट आंसर होगा 45 से 50 वर्ष, 45 से 50 वर्ष। और याद रखना इसी फेज को कहा जाता है मेनोपॉज। मेनोपॉज क्या होता है? जब मासिक धर्म समाप्त हो जाता है तो उसी को कहा जाता है मेनोपॉज, और 45 से 50 वर्ष में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 9, वृद्ध मानसिक रूप से साया को अनुभव करते हैं। इसका राइट आंसर होगा असुरक्षित। वृद्ध मानसिक रूप से साया को अनुभव करते हैं असुरक्षित। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 10, गर्भावस्था में रक्त में किस तत्व की कमी हो जाती है? इसका राइट आंसर होगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लौह तत्व। याद रखना लौह तत्व अर्थात आयरन की कमी। गर्भावस्था में रक्त में किस तत्व की कमी हो जाती है? लौह तत्व। और जब आयरन की कमी होता है तो उस बीमारी को कहा जाता है एनीमिया। याद रखना एनीमिया कहा जाता है। और याद रखना आरबीसी अर्थात रेड ब्लड सेल की कमी को भी एनीमिया कहा जाता है। और आरबीसी में हीमोग्लोबिन पाया जाता है और हीमोग्लोबिन क्या करता है? ऑक्सीजन का वाहक होता है शरीर में, इसको भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 11, भोजन विषाक्त होने का कारण है। राइट आंसर हो जाएगा उपर्युक्त में से सभी, अर्थात कम पका हुआ भोजन, संक्रमित रसोई, पके भोज्य पदार्थों को लंबी अवधि तक रखना। राइट आंसर उपर्युक्त में से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूध में मात्रा नहीं होती। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए डिस्कस करते हैं क्वेश्चन को। इसका राइट आंसर होगा विटामिन सी। विटामिन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दूध में मात्रा नहीं होती विटामिन सी। और याद रखना, नोट कर लीजिएगा, विटामिन सी का केमिकल नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। विटामिन सी नींबू में पाया जाता है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी बीमारी होता है और विटामिन सी को गर्म करने पर नष्ट हो जाता है। और याद रखना विटामिन ए, विटामिन ए का जो केमिकल नेम है वो रेटिनॉल होता है और विटामिन डी का केमिकल नेम कैल्सीफेरॉल होता है। और याद रखना दूध में कैसीन प्रोटीन पाया जाता है और दूध का जो रंग होता है व्हाइट होता है अर्थात सफेद होता है, वो कैसीन के कारण होता है। और याद रखना दूध और दही में लैक्टिक एसिड पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Question number thirteen, question number thirteen, आहार या मिलावट का अर्थ है। आहार या मिलावट का अर्थ है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन क हो जाएगा, अर्थात खाद्य पदार्थों की गुणवत्ता का स्तर निम्न होना। खाद्य पदार्थ की गुणवत्ता का स्तर निम्न होना राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 14, सभी रोगों में आहार दिया जाता है। सभी रोगों में आहार दिया जाता है अलग अलग, राइट आंसर हो जाएगा अलग अलग। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, question number 15, very very important question है। शरीर का कितने डिग्री फ़ारेनहाइट तापक्रम बढ़ने पर आधार या चयापचय की दर 7% बढ़ जाती है? इसका राइट आंसर होगा 1 डिग्री फ़ारेनहाइट।
वन डिग्री फ़ारेनहाइट। और याद रखना 32 डिग्री फ़ारेनहाइट बराबर होता है जीरो डिग्री सेल्सियस के बराबर होता है। 32 डिग्री फ़ारेनहाइट बराबर होता है जीरो डिग्री सेल्सियस। और याद रखना जीरो डिग्री सेल्सियस पर बर्फ पिघलता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 16, धन तथा संपत्ति को माना जाता है। धन तथा संपत्ति को माना जाता है भौतिक साधन, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, इनमें से बैंक के किस खाते में ब्याज नहीं मिलता? इनमें से किस खाते में ब्याज नहीं मिलता? राइट आंसर हो जाएगा चालू खाता में, चालू खाता में ब्याज नहीं मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, भारत सरकार ने निम्न में से किस वर्ष उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम पारित किया? राइट आंसर हो जाएगा 1986, 1986। भारत सरकार ने 1986 में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम पारित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, F P O, F P O का फुल फॉर्म है food product organisation order, food product order होता है, फूड प्रोडक्ट ऑर्डर को हो जाएगा right answer, food product order. Next question को देखते हैं, question number twenty, question number twenty, इनमें से कौन सूती वस्त्र की विशेषता है? टिकाऊपन होता है सूती वस्त्र, ये भी राइट है। आरामदायक होता है, ये भी राइट है। शीतलता प्रदान करना, ये भी राइट है। तो उपर्युक्त सभी हो जाएगा राइट आंसर, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 21, इनमें से कौन लंबाई को बढ़ा हुआ दर्शाती है? राइट आंसर खंडी रेखाएं हो जाएगा, खंडी रेखाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस बिंदु को वस्त्र खरीदते समय ध्यान में नहीं रखा जाता? इसका राइट आंसर होगा कोमल। किस बिंदु को वस्त्र खरीदते समय ध्यान में नहीं रखा जाता? कोमल। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राकृतिक तंतु है। सबसे पहले जान लीजिए प्राकृतिक तंतु क्या होता है। प्राकृतिक तंतु जो तंतु पौधों या जंतुओं से मिलते हैं उन्हें प्राकृतिक तंतु कहते हैं और संश्लेषित तंतु को कहा जाता है मानव निर्मित तंतु। इसका राइट आंसर हो जाएगा सूती। प्राकृतिक तंतु है सूती और पॉलिस्टर, रेयन और नायलॉन ये संश्लेषित तंतु है, अर्थात मानव निर्मित तंतु है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, गुणवत्ता का चिन्ह है, गुणवत्ता का चिन्ह है। राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, अर्थात सिलाई, बंधक, अस्तर, इनमें से सभी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, प्लेकेट कहते हैं, प्लेकेट कहते हैं, इसका राइट आंसर होगा बटन की पट्टी, बटन की पट्टी को प्लेकेट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, कपड़ों को सुखाने की सर्वोत्तम विधि है, कपड़ों को सुखाने की सर्वोत्तम विधि है, इसका राइट आंसर होगा धूप तथा हवा, धूप तथा हवा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, अच्छी धुलाई के लिए सबसे अच्छा प्रकार है, इसका राइट आंसर होगा 27 का चूसन मशीन। अच्छी धुलाई के लिए सबसे अच्छा प्रकार है चूसन मशीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, साबुन का निर्माण मिश्रण से होता है, राइट आंसर होगा वसा क्षार से, वसा क्षार से इसका राइट आंसर होगा। साबुन का निर्माण मिश्रण से होता है, वसा क्षार से।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 29, शुष्क धुलाई में किसका उपयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा टेलकम पाउडर। टेलकम पाउडर शुष्क धुलाई में किसका उपयोग किया जाता है? टेलकम पाउडर का। नेक्स्ट क्वेश्चन, वानस्पतिक धब्बा है। देखिए वानस्पतिक लिखा गया है तो राइट आंसर फल हो जाएगा। वानस्पतिक धब्बा है फल। Question number thirty one, question number thirty one, दाग धब्बे छुड़ाने का सिद्धांत है। राइट आंसर कपड़ों की जांच। दाग धब्बे छुड़ाने का सिद्धांत है कपड़ों की जांच। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊनी वस्त्रों को नष्ट कर देते हैं। राइट आंसर कीड़े। ऊनी वस्त्रों को नष्ट कर देते हैं कीड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन, नमी युक्त वस्त्रों पर लग जाती है। राइट आंसर फफूंदी। नमी युक्त वस्त्रों पर लग जाती है फफूंदी। Next question, question number thirty four, नमी की कमी होती है डिहाइड्रेशन से। डिहाइड्रेशन राइट आंसर होगा। नमी की कमी होती है डिहाइड्रेशन से। डिहाइड्रेशन अर्थात पानी की कमी हो जाना। Next question, question number thirty five, निर्जलीकरण के कारण मरने वाले रोगी को पिलाकर बचाया जा सकता है। क्या पिलाया जाता है? ओ आर एस। और याद रखना ओ आर एस का फुल फॉर्म है oral rehydration solution. Oral rehydration solution होता है। वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।